Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे NEOSPORIN POWDER के बारे में। तो हम सीखेंगे ये पाउडर के बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में ये पाउडर को यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में और कौन से अलग-अलग वार्निंग्स रहती है, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस रहते हैं ये पाउडर को यूज़ करने पर। तो डिटेल स्टडी करते हैं इसके बारे में और जानते हैं NEOSPORIN POWDER के बा-, बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अब आप डिसीज एंड मेडिसिन रिलेटेड जो कोर्स है वो PHARMAROCKS की ऐप ऊपर एक्सेस कर पाओगे कि जो हमारे मेडिसिन रिलेटेड जो लेक्चर्स रहते हैं उनके पीडीएफ, पीपीटीज वगैरह अफोर्डेबल प्राइस के अंदर आप एक्सेस कर पाओगे PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, या फिर कोई भी क्वेरी हो तो आप सॉल्व करिए, आप ये नंबर पे व्हाट्सएप कर, करके कि जो यहाँ पे डिस्प्ले किया हुआ है कि 9016312020 पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अब समझते हैं NEOSPORIN POWDER के बारे में। तो Neosporin जो पाउडर है वो ऐसा मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं कि एंटीबायोटिक डस्टिंग पाउडर। कि आपने ANTIBIOTICS के इंजेक्शंस के बारे में स्टडी की होगी, ANTIBIOTICS के टैबलेट्स आते हैं, कैप्सूल्स आते हैं, उसी तरह से ANTIBIOTICS के पाउडर भी आते हैं। तो ये जो पाउडर है वो एंटीबायोटिक पाउडर कहा जाता है। और ये पाउडर के अंदर जो हम मेडिकेशन देखें तो टोटल 3 एंटीबायोटिक मेडिकेशंस का इसके अंदर कॉम्बिनेशन है। तो 3 एंटीबायोटिक में जो फर्स्ट एंटीबायोटिक हम देखें तो वो है Bacitracin है, सेकंड जो है वो है Neomycin और तीसरा है Polymyxin B। तो Bacitracin की हम बात करें तो उसके अंदर, अ, 400 यूनिट्स जो है उसके प्रेजेंट है, Neomycin के 3400 और पॉलीमिक्सिन के अंदर 5000 जो यूनिट्स है वो प्रेजेंट है ये 10 ग्राम पाउडर के अंदर। तो ये जो पाउडर आप परचेस करते हैं तो उसके अंदर जो क्वांटिटी रहती है वो 10 ग्राम। फिर उसके मैन्युफैक्चरर्स हम देखें तो यहाँ पे आप देखो ऊपर GSK जो है वो लिखा है। तो GSK का जो मतलब होता है GSK Pharmaceuticals, और GSK का फुल फॉर्म आप देखो तो वो है ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल। तो ये Neosporin जो है वो उसका ब्रांड नेम है कि यहाँ पे आप जो पैकिंग के ऊपर लेबल आप चेक करो तो लेबल के ऊपर यहाँ पे देखो लिखा है Neosporin, तो ये Neosporin उसका ब्रांड नेम है। और ये मेडिकेशन जो है वो कॉम्बिनेशन है एंटीबायोटिक पाउडर्स का।
और ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन जो फार्मास्यूटिकल की हम बात करें तो ये एक ब्रिटिश मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो ब्रेंटफोर्ड इंग्लैंड के अंदर है। तो ये है जीएसके का लोगो आप देख सकते हैं। फिर उसके लेबल की हम अच्छे से स्टडी करें तो सबसे पहले ऊपर की ओर कंपनी का लोगो आप यहाँ पे देख पाओगे जीएसके ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन। फिर NEOSPORIN जो है उसका ब्रांड नेम आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। फिर उसके अंदर रहा जो कॉम्बिनेशन कि Neomycin सल्फेट है एंटीबायोटिक, फिर Polymyxin B सल्फेट है और Bacitracin जिंक पाउडर। तो ये हो गए उसके अंदर रहे तीन एंटीबायोटिक। फिर यहाँ पे एक डायरेक्शन लिखी है फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली, तो ये आपको खास ध्यान रखना है कि ये पाउडर सिर्फ एक्सटर्नली बॉडी पार्ट पे ही अप्लाई किया जाता है। और ऊपर जो उसका कंटेनर है तो अच्छे से आपको उसको टाइटली क्लोज करके रखना है कि जो ऊपर जो क्लोज़र दिया हुआ है कि ये वाला जो क्लोज़र है उसके ऊपर, तो अच्छे से आपको वो बंद करके रखना है कि जब आप उसको यूज़ करते हैं। फिर यहाँ पे स्टोरेज लिखा है कि store at temperature not exceeding thirty degree Celsius, मतलब कि आपको 30 डिग्री या उससे कम टेम्परेचर पे ही अच्छे से स्टोर करके रखना है, रूम टेम्परेचर जो हम खासकर उसको कहते हैं। फिर ड्राई प्लेस पे रखना है, मतलब कि ये पाउडर जो है उसको कम्प्लीटली ड्राई प्लेस पे रखना है कि उसको कोई मॉइस्चर ना लग जाए, पानी ना लगे, वो खास ध्यान रखना है, वरना ये प्रोडक्ट जो है वो आपकी ख़राब हो सकती है। मॉइस्चर अगर आ गया तो ये पाउडर की जो इफ़ेक्ट है वो कम हो जाएगी। फिर जो ईच ग्राम की एक ग्राम पाउडर के अंदर कितने यूनिट्स रहेंगे ये सभी मेडिकेशंस के, तो पॉलीमिक्सिन के रहते हैं अराउंड 5000 यूनिट्स रहते हैं, Bacitracin के रहते हैं 400 और Neomycin के रहते हैं 3400 यूनिट। फिर यहाँ पे डायरेक्शन लिखी है कि to be use as a direction by physician, तो प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद आप उसको यूज़ कर सकते हैं और ख़ास बच्चों से दूर रखना है ये पाउडर को। और नीचे लिखे है उसके मैन्युफैक्चरर्स की सब डिटेल की जो ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल और कहाँ पे उसका यूनिट है, तो वर्ली मुंबई वो है उसके यूनिट का प्रॉपर एड्रेस वगैरह भी लिखा हुआ है। तो ये है उसकी लेबल इन्फॉर्मेशन। अब समझते हैं ये पाउडर के अंदर रहे ANTIBIOTICS के बारे में कि जो Bacitracin है, तो जो Bacitracin है वो किस टाइप का एंटीबायोटिक है, तो वो एक पॉलीपेप्टाइड एंटीबायोटिक कहा जाता है। और ये जो एंटीबायोटिक यूज़ किया जाता है अलग अलग बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शंस के अंदर, कि जो बैक्टीरिया के कारण होने वाले जो स्किन इन्फेक्शंस होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए और साथों साथ उसको प्रिवेंट करने के लिए ये Bacitracin के जो है एंटीबायोटिक यूज़ किया जाता है। कि उसके कई बार आप देखो तो ऑइंटमेंट भी आते हैं, पाउडर भी आते हैं और NEOSPORIN पाउडर के अंदर भी ये एज अ इंग्रेडिएंट ऐड किया गया है। साथों साथ ये जो है उसके पास एबिलिटी है और इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने की कि अगर आपको कोई माइनर बर्निंग हुई है या फिर कट्स हुए हैं या फिर स्क्रैप्स जैसा हुआ है आपकी स्किन के ऊपर। सेकंड हम देखें तो वो है Neomycin. तो Neomycin भी एक एंटीबायोटिक है कि जो फाइट बैक देता है अच्छे से बैक्टीरिया के सामने हमारी बॉडी के अंदर, और वो भी रिड्यूस करता है इन्फेक्शन के जो रिस्क होते हैं उसको रिड्यूस करता है। और सर्जरी के दौरान कि जब कोई इंटेस्टाइन्स की सर्जरी हो रही है तो उस वक्त ये Neomycin जो है वो यूज़ किया जाता है। और तीसरा जो है वो पॉलीमिक्सिन, तो ये भी ऐसा एंटीबायोटिक है कि जो मेनिनजाइटिस के इलाज में यूज़ किया जाता है। फिर न्यूमोनिया के इलाज में भी यूज़ किया जाता है। सेप्सिस जब आपको होता है या फिर जो सेप्टिक्स हो जाते हैं उसके इलाज में, और यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन। तो जब ये तीनों एंटीबायोटिक पाउडर का जब कॉम्बिनेशन बनता है तो ये एक कॉम्बिनेशन ऐसा सेफ एंड इफेक्टिव कॉम्बिनेशन है कि जो अलग अलग कंडीशन में यूज़ किया जाता है कि जैसे कि जो आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपके समझो कि स्किन के ऊपर हुआ है तो उसको ट्रीट करने के लिए आप ये पाउडर को आपकी स्किन के ऊपर लगा सकते हैं कि जो बैक्टीरिया को किल करेगा कि जो आपकी स्किन के ऊपर प्रेजेंट है। तो समझो कि किसी भी ऐसे एरिया की जहाँ पे समझो कि यहाँ पे आप देखो डायग्राम्स के अंदर, तो यहाँ पे देखो इस तरह से स्क्रैप्स हो चुके हैं स्किन के ऊपर, फिर यहाँ पे जो इंजरी हुई है स्किन के ऊपर, तो यहाँ पे समझो कि जो बैक्टीरिया प्रेजेंट है कि समझो कि यहाँ पे कोई बैक्टीरिया प्रेजेंट है, तो ये बैक्टीरिया क्या करेंगे, ये इन्फेक्शन को और ज़्यादा फैलाएंगे और वहाँ पे जो है वो पस फॉर्मेशन हो सकता है। ये घाव जल्दी से आपका उसकी हीलिंग ना हो, लंबे समय तक ये इंजरी रहे, तो उस वक्त बैक्टीरियल इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए ये पाउडर जो है वो यहाँ पे लगाया जाता है कि जब प्रॉपर ड्रेसिंग वगैरह हो जाते है तो उसके बाद पर्सन जो है वो, वो पाउडर लगा सकता है। तो apply on the skin, skin के ऊपर ही आपको लगाना है because ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए। तो यहाँ पे फिर इस तरह से माइनर बर्निंग वगैरह है तो भी ये पाउडर वहाँ पे लगाया जाता है कि समझो कि कट हुआ है किस तरह से, ये देखो कि यहाँ पे जो है स्किन कट हुई है, फिर यहाँ पे स्किन के ऊपर स्क्रैप्स हुए हैं। फिर तीसरे में आप देखो तो ये आपको दिख रहा है माइनर बर्निंग जैसा, कि जब माइनर बर्निंग होती है स्किन के तो उसको अच्छे से हीलिंग देने के लिए कि अच्छे से वो उसका घाव जो है वो अच्छे से भर जाए और वहाँ पे कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो, उसको प्रिवेंट करने के लिए ये जो पाउडर है यहाँ पे जो आप लगा सकते हैं कि अच्छे से स्प्रेड करना होता है और एक थिन लेयर वहाँ पे बनाना होता है। फिर इस तरह से कंडीशन देखो कि जो स्किन के ऊपर ऐसे रेडनेस देखने को मिले कि यहाँ पे आप देखो स्किन के ऊपर रेडनेस देखने को मिल रही है। फिर वहाँ पे आपको समझो कि ईचिंग होती है, खुजली होती है और ऐसा स्वेलिंग जैसा हो जाता है।
रेडनेस जैसा हो जाए, आपको वहाँ पे इचिंग भी हो। फिर जो impetigo की कंडीशन कहते हैं कि ये वाला जो डायग्राम है, ये वाला कि ये impetigo की कंडीशन कही जाती है कि एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है कि स्पेशली ये लिप्स के आसपास या फिर ओरल कैविटी के आसपास इस तरह से ये इन्फेक्शन होता है, तो वहाँ पे भी ये पाउडर एक्सटर्नली लगाया जाता है। फिर जो हेयर फॉलिकल्स का इन्फेक्शन होता है कि ये वाले आप देखो तो हेयर फॉलिकल्स इन्फेक्टेड हुए हैं कि यहाँ पे देखो ये हेयर फॉलिकल आ रहा है और जहाँ पे उसके रूट है तो ये जगह पे, ये सभी जगह पे आप देखो हुआ है इन्फेक्टेड। वहाँ पे आप देख सकते हैं कि अंदर की ओर पस जो है वो अंदर की ओर जमा हुआ है। तो ये जो इन्फेक्शन है कि जिसको मेडिकल टर्म में Folliculitis कहा जाता है, तो यहाँ पे भी आप NEOSPORIN पाउडर जो है वो एक्सटर्नली अप्लाई कर सकते हैं कि जिससे ये कंडीशन जो है वो आपकी ठीक हो जाएगी। फिर जो स्मॉल कट्स हो जाते हैं, काफ़ी स्मॉल कट और जो वाउंड्स होते हैं वहाँ पे भी ये पाउडर जो है वो एक्सटर्नली अप्लाई किया जाता है। तो ख़ास आप देखो कि जो नॉर्मल हमारे इस तरह से हेयर फॉलिकल्स होते हैं कि यहाँ पे कोई इन्फेक्शन नहीं है, नॉर्मल वाला है, जबकि ये हेयर फॉलिकल्स इन्फेक्टेड होते हैं तो इस तरह से आप देखो यहाँ पे ये जो येलो कलर का जो आप पोर्शन देख रहे हो तो वो है पस। तो ये पस फॉर्मेशन, ये जो आप यहाँ पे जो दाने दाने इस तरह से देख रहे हैं कि वहाँ पे थोड़ी सूजन जैसे देखने को मिलती है, वहाँ पे पस फॉर्मेशन हो जाता है और ये पूरा एरिया हो जाता है रेड और साथों साथ आपको वहाँ पे इचिंग जैसा फील होता है। तो यहाँ पे भी आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। फिर ये एक इम्पोर्टेंट यूज़ है कि जब किसी को सर्जरी के बाद स्टिचेस लगते हैं, देखो यहाँ पे इस तरह से स्टिचेस लगे हुए हैं, ये वाले स्टिचेस, तो जहाँ पे भी आपको ये स्टिचेस लगते हैं तो स्टिचेस लगने के बाद जो यहाँ पे कई बार क्या होता है कि इन्फेक्शन हो सकता है बैक्टीरिया के कारण, तो वो बैक्टीरिया फिर वहाँ पे पस फॉर्मेशन करवाते हैं। फिर ये इचिंग के आसपास आप, ये स्टिचेस के आसपास आपको इचिंग जैसा भी फील होता है। तो इचिंग भी हो और पस फॉर्मेशन और आप समझो कि इचिंग करते हैं तो यहाँ पे फिर ये एरिया जो है वो डैमेज हो सकता है, उसकी हीलिंग प्रोसेस जो है वो इनहिबिट हो सकती है, कम हो जाएगी हीलिंग प्रोसेस। तो उस वक्त NEOSPORIN जो पाउडर है वो स्टिचेस के ऊपर जो है वो अप्लाई किया जाता है तो प्रिवेंट बैक्टीरियल इन्फेक्शन। और ये पाउडर समझो कि आप रेगुलरली यहाँ पे ये स्टिचेस के ऊपर लगाएंगे तो जो हीलिंग प्रोसेस है उसको इम्प्रूव करेगा कि ये घाव है आपका जो स्टिचेस के कारण जो हुआ है ये इस तरह से, तो आसानी से वो घाव जो है वो भर जाएंगे और कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी नहीं होगा और ना ही कोई पस फॉर्मेशन वहाँ पे होगा।
तो ये हो गए NEOSPORIN POWDER के बेसिक यूज़ के बारे में। अब जानना जरूरी है कि किस तरह से उसको यूज़ करना है, because proper use करने की प्रोसीजर जो है वो आपको पता होनी चाहिए ये पाउडर के। तो सबसे पहले आपको ये पाउडर यूज़ करने से पहले अच्छे से करने हैं हैंड वॉश। हैंड वॉश करने के बाद आप हाथ को अच्छे से सैनिटाइज़र को यूज़ करके जो है वो स्टराइल कर लें। दूसरी कंडीशन कि समझे कि आपको इस तरह से ये घाव पे ये पाउडर को लगाना है, तो सबसे पहले ये पाउडर का अच्छे से करना ज़रूरी है ड्रेसिंग। कि जो ड्रेसिंग हम करते हैं कि प्रॉपर वहाँ पे कॉटन स्वैब को यूज़ करें या आप फिर जो एंटीसेप्टिक्स आते हैं उसको अप्लाई करके ये घाव को अच्छे से जो है वो आपको क्लीन करना है, कि जिसको हम कहते हैं ड्रेसिंग करना। ड्रेसिंग करने के बाद वो वाउंड और कट है उसको अच्छे से कर लेना है ड्राई, कि ये जो पूरा एरिया है वो ड्रेसिंग करने के बाद अच्छे से जो है वो आप ड्राई कर लें, कि वहाँ पे कोई भी ऐसा पानी भी नहीं होना चाहिए और ना ही कोई ऐसा लिक्विड होना चाहिए कि जिससे पाउडर की जो इफ़ेक्टिवनेस है उसके ऊपर असर पड़े। तो वो अच्छे से एरिया ड्राई कर लो और ड्राई करने के बाद आपको जो है वो आपके पाउडर का एकदम थीन लेयर बनाना है। थीन लेयर मतलब कि एक्सेसिव नहीं लगाना है, कि एक्सेसिव लगाने से क्या होगा कि जो स्किन के जो पोर होते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना, एकदम पतला लेयर स्प्रेड करना है कि डायरेक्टली पाउडर जैसे हम कोई डस्टिंग पाउडर स्प्रिंकल करते हैं हमारी बॉडी ऊपर, उसी तरह से ये पाउडर भी जस्ट आपको स्प्रिंकल ही करना है। तो आसानी से स्प्रेड करने के बाद फिर से अगेन आपको जो है वो हैंड वॉश कर लेने हैं ये पाउडर को यूज़ करने के बाद। तो इस तरह से इसको प्रॉपरली हम यूज़ करते हैं। फिर ये डायरेक्शन आपको पता होना ज़रूरी है, because ये डायरेक्शन सबसे इम्पोर्टेंट है ये पाउडर को यूज़ करने के लिए कि for external use only. External use only का मतलब होता है कि आप इस तरह से बॉडी के एक्सटर्नल पार्ट पे ही अप्लाई करें, कि समझो कि ऐसा कोई बर्निंग हुआ है, ये कट हो चुके हैं, हेयर फॉलिकल्स इन्फेक्टेड हुए हैं, ऐसे कोई वाउंड हुए हैं, तो एक्सटर्नली ही इसको अप्लाई करना है, ना ही कोई बॉडी कैविटीज़ में इंसर्ट करना है या फिर किसी इंटरनली यूज़ नहीं करना है आपको, कि जैसे कोई आप टैबलेट कैप्सूल खाते हैं उस तरह से उसको यूज़ नहीं करना है, सिर्फ एक्सटर्नल यूज़ के लिए कि जैसे कोई आप कॉस्मेटिक का कोई पाउडर यूज़ करते हैं उसी तरह से ये पाउडर भी इन्फेक्टेड एरियाज़ के ऊपर डायरेक्टली स्प्रिंकल करें। तो इवन उसके कंटेनर के ऊपर भी ये एक्सटर्नल यूज़ ओनली अच्छे से लिखा हुआ आपको देखने को मिलेगा। फिर आप देखते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट्स कि क्या साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप हो सकती है NEOSPORIN POWDER से। तो अगर किसी पर्सन को एलर्जी है डस्टिंग पाउडर्स की, कि बहुत सारे लोगों को डस्टिंग पाउडर की एलर्जी होती है। तो अगर आपको डस्टिंग पाउडर की एलर्जी है या फिर ये पाउडर आप लंबे समय तक यूज़ कर दे तो आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप हो सकते हैं बॉडी के एक्सटर्नल पार्ट्स के ऊपर, जैसे कि आपको इचिंग होगी कि जहाँ पे देखो इस तरह से इचिंग जो है वो कि समझो कि आपने एक्सेसिव यूज़ कर लिया ये पाउडर, या फिर आपको ये पाउडर के किसी भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी है, या फिर आपको डस्टिंग पाउडर की एलर्जी है, तो आपको इस तरह से इचिंग मतलब कि खुजली होना स्टार्ट हो जाएगा आपकी बॉडी के ऊपर। सेकंड, स्किन के ऊपर ऐसे रैशेस भी डेवलप हो सकते हैं। तीसरी कंडीशन हम देखें तो रेडनेस हो जाएगी वहाँ पे। चौथी कंडीशन कि अगर गलती से वो पाउडर आपके आइज़ के आसपास चला जाता है या फिर आइज़ में चला जाता है तो आइज़ के अंदर इरिटेशन कर सकता है ये एज अ साइड इफ़ेक्ट। और चौथ पांचवा पॉइंट देखें तो जहाँ पे आप लगाते हैं वहाँ पे स्वेलिंग हो सकती है कि जो एप्लीकेशन साइट कही जाती है कि जिस जगह पे आप लगाते हैं वहाँ पे आपको स्वेलिंग या फिर सूजन जो है वो हो सकती है उसके साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पे। फिर हम बात करें कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के कौन से कंडीशन में यूज़ ना करें, तो do not apply if you have allergy of any ingredient use in this powder. कि NEOSPORIN पाउडर के अंदर हमने जो तीन ANTIBIOTICS देखे वो, फिर ये बनाने के लिए जो डस्टिंग पाउडर बनाने के लिए जो दूसरे इंग्रेडिएंट यूज़ होते हैं उसकी समझो कि आपको एलर्जी है तो ये पाउडर को यूज़ नहीं करना चाहिए। फिर जो ब्रोकन स्किन, कि ये वाली जो स्किन आप देखो, ये वाला किस तरह से जो स्किन होती है जिसको हम ब्रोकन स्किन कहते हैं, कि जो स्किन जो है वो ब्रोक हो चुकी है, और ड्राई स्किन जिसको हम कहते हैं कि स्किन ड्राई होके वहाँ पे ब्रोकन स्किन है, तो वहाँ पे ये पाउडर नहीं लगाना चाहिए आपको, because वो कंडीशन जो है वो हीलिंग होने के बजाय और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। तीसरी condition, do not apply in eyes, कि आँखों के अंदर कभी भी ये पाउडर आप अप्लाई ना करें। दूसरी कंडीशन कि ईयर कैविटी के अंदर भी उसको अप्लाई नहीं करना है, तो आइज़ में अप्लाई ना करें, ईयर्स में अप्लाई ना करें। फिर बॉडी कैविटीज़ की, जैसे कि नोज़ की जो नज़ल कैविटी होती है, वजाइनल कैविटी जो होती है, वहाँ पे भी अप्लाई ना करें। साथों साथ जो हमारा जो माउथ है उसके अंदर भी कहीं भी आपको ये पाउडर जो है वो अप्लाई नहीं करना है, या फिर आपका नोज़ है, माउथ, आइज़, ये सभी जगह पे आपको ये पाउडर जो है वो नहीं लगाना। तो ये है उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस एंड वार्निंग कि अगर आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो उससे आपको जो है वो इरिटेशन हो सकता है। तो ये सब खास ध्यान रखें कि जब आप NEOSPORIN पाउडर को यूज़ करते हैं। So thank you for watching. और मेडिसिन रिलेटेड जो कोर्स है वो आपको अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप पर मिल जाएगा।
कि जिसके अंदर आप सीख पाएंगे मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके डोज क्या होते हैं, साइड इफ़ेक्ट्स, वार्निंग, और वो भी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर स्पेशल ऑफर्स के साथ। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS ऐप और एक्सेस करिए disease and medicine related course और एक्सेस करिए हमारे PDF, PPTs, medicine related lecture affordable price में। तो एंड्रॉयड यूज़र डाउनलोड करें Android app, iPhone user app store से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो व्हाट्सएप कर सकते हैं आप 9016312020 पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी PHARMAROCKS ऐप की। तो एक्सेस करिए study material, test series and video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.